अभी कि हमें किस दिसा में सोनी चाहिए तो कहां सोनी चाहिए घर में सोनी चाहिए वाहर में सोनी चाहिए सबसे पहले है दिसा कितनी है तो है चार दिसा पूरब पस्चिन उत्तरदच इसके साथ-साथ अगर कोन को हम लोग लेते हैं तो चार कोन भी हो जाता है, पुरः उत्तर कोन, पुरः दक्षिन कौन, दक्षिल पसान कोन, और दक्षिन उत्तर कोन, प्रसमिहा है कि वास्तो के मुताविक हमें किस दिसा में सोने चाहिए? तो कहां सुनी चाहिए घर में सुनी चाहिए बाहर में सुनी चाहिए कहां सुनी चाहिए अगर घर की बात आती है तो इसमें रूम सबसे पहले आएगा कि रूम में किस कहां पर सुनी चाहिए तो सोने के लिए सबसे उत्तम दिशा जो है वो है फुरू के तरफ माथे करके सोना यह सबसे उत्तम माना जाता है इसके बाद लोग अपने रूम के construction के मुताविक जैसे पलंग को लगाने का या चौकी को लगाने का जो बिवस्था है रूम में उसके मुताविक भी लोग सोते हैं तो जैसे कि जो हमारा बेड़ है वह उत्तर दक्षिन लगाए उत्तर दक्षिन के लिसा में हम लोग लगाए तो कहा जाता है कि उत्तर तरफ जो है यह नहीं सोना चाहिए क्योंकि वह चुम्बकी छेत रहे और आपका ब्रेन भी जो है यह ऐसा यह पावर पॉइंट है जो उस उत्तर दक्षिन की तरफ अगर बेड़ हो तो दक्षिन दिसा की तरफ सोना यह अच्छा माना जाता है आपने देखा होगा कि जब किसी का देहावशान हो जाती है अगर कोई गुजर जाते है तो उसको उत्तर और दक्षिन रखा जाता है उत्तर की तरफ माथा और दक्षि एक यहां भी factor है कि उत्तर दक्षिंगी नहीं सोना चाहिए जो है डेड़ बोडी को रखा जाता है इसके बाद है कि पश्चिं दिसा की और क्या है तो पश्चिं दिसा की और भी सोना अति उत्तम माना जाता है बहुत अच्छा माना जाता है इस दिसा में सोना परन्तु सास्त यह भी कहता है कि आप अगर पस्चिन दिसा की ओर शर करके सोते हैं और आपका पइर अगर पुरब दिसा की ओर है तो कोशिज कीजिए कि सुर्योदै से पहले आप उठ जाएं क्योंकि हमारा पर जो है सांस्ता आक मुताविक जो सुर्ज का जो उदय है उसमें हमारा पर उसकी उनकी ओर तरफ नहीं रहना चाहिए इससे कहता है कि सुर्य दोश लगती है शुर्य हमरा पिता है पिता पर विश्वर है तो पिता की ओर में पाइर करके सों यह तो कहीं पर भी कुछ इतना नहीं माना जाते है तो इसलिए हम लोग सुर्योदे को मांनते हैं पुर्व दिसा की तरफ परेकर सो सकते हैं परंतु शुर्योदे अग्राप उठ जाते हैं जो दोस है वास्तु दोस ज्या जो हम ने आपको कहा कि यह हमारे पिता हैं प्रम्पिता पर मिंश्वर हैं उनक्य जो दोस लगेगा उस दोस से आप मुक्ति पासकते हैं जी अच्छा है कुर्म दिशा के तरफ वश्चिन दिशा के तरफ भी आप सर करके सो सकते हैं उत्तर के तरफ कभी भी सर कर नहीं सोना चाहिए यह साइंटिफिक भी कारण है वास्तु के मुताबिक भी अदोस है और हमने जब आपको बताया कि जब हमारा सरीट डेड़ हो जाता है तब यह हम लोगों को उत्तर दिशा के तरफ सर और गच्छिन दिशा के तरफ फईर रख करके सुलाया जाता है कि यहां भी एक दोस और है जो कि हमारा सरीट डेड़ तो नहीं हुआ है कि तब कर मुझ कर देश होए यही एक बास्तु का दोस माना याता है